अरे मुदी जी अना अद्ध खरीद रहे हो का? अगर आ अज खरीद रहे तो मेरा एक बूरा चना में लेकि आया हूँ इसको खरीद लो, मुझे चने से बहुत सारा खर्चा चलाना है, अभी बर्शात का सीजन चल रहा है, तो मेरे पास काम धंदा कुछ है नहीं है, मुझे ब पता दो फिर कितने रुपिया किलो चना खरीद रहे हो तुम राहुल तुम्हारे चने में बढ़िया रेट में लगा दूँगा तुम बस बेच दो चने को बढ़िया रेट में लगा दूँगा तुम भी कहोगे कि बस बढ़िया रेट में लगाया है मोदी जी ने अपने चने को बस 50 रुपिया से 60 रुपिया की बीच में लगा दूँगा तुम्हारे चने को तुम दिखा दो एक बार चने कितने बढ़िया है कहीं छोटे छोटे चने तो नहीं है बढ़े वाले चने हैं तुनराई ओरे मौधी जी बहुत बढ़िया वाले चने हैं मेरे बढ़े वाले चने हैं अडरर चने जिसको बोलते हैं वो वाले चने हैं और तुम यहां साथ रुपिया के बीच में बता रहे हो चने को चने सहर में सत्तर रुपिया रेट चल रहा है अगर तुमको सत्तर रुपिया रेट लगाना है तो तो बता दो देखो योगी जी भी लेके आगमेरे पीछे-पीछे उनको भी चन्य बेचना है अगर तुम बढ़िये रेट में लगा दोगे तो हम दोनों तुम्हारे यहाद चन्य बेच देंगे देखो राहूल अगर तुम सहर के लिए चन्य लेके जाओगे तो तुम्हारा भाड़ा भी लब जाएगा दस रुपिया इसलिए बोल रहा हूँ कि मैं तुम्हें यहीं दे दो मुझे 60-60 रुपिया रिड लगा दूँगा मैं तुम्हारे चने को और तुम और योगी जी दोनों यहीं पे चने दे दो और राहूर मैं तुम्हारे देखा से की लेकि आवे यहां पे चने को मैं तो सहर की तरह भी लेके जाने वाला था चने इस बेपारी के पास तो लाना ही बेकार रहता है चने को बहुत सस्ते रेट में खरीते हैं यह गाओं के बेपारी अगर सहर लेके जाते हैं तो बढ़िया रेट में बिच जाता है कोई सभी आनाज लेके जाओ यहां तो यह लोग मजबूरी समझ लेते हैं मजबूरी यह लोग समझते हैं और हमको जरूरत रहती है इसलिए हमको गाओं के ब्यापारियों को देना पड़ जाता है बताओ मो 65 रुपिया रेट लगेगा तुमारे दोनों के चने को मैं यहीं खरीद लेता हूँ अगर तुमारी मर्जी हो तो दे दो चने और ना हो मर्जी तो ले जाओ यहां से सहर की तरब लेकिन फिर इतना याद रखना कि फिर कभी भी तुमारी मजबूरी में अगर तुम पैसे लेने के लिए आओगे न मेरे पास उधारी तुमें वह भी नहीं दूँगा अगर तुमारी मर्जी पड़े तो दे दो और नहीं तुम ले जाओ और भाई लोगो वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक करें हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें मिलेंगे अगले वीडियो में तब तक के लिए जय हिंद